नमस्कार विद्यार्थियों, SANSKRIT SAHITYA KA ITIHAAS के चौथे भाग में महाभारत के विकास का जो क्रमिक सोपान है उसके बारे में अपन अध्ययन करेंगे। महाभारत के विकास के क्रमिक तीन सोपान है। प्रथम जय है, दूसरा भारत है और तीसरा महाभारत है। पहला जय, इस ग्रंथ का मौलिक रूप जय नाम से प्रसिद्ध था। महाभारत के मंगल श्लोक में नारायण, नर और सरस्वती देवी की वंदना करते हुए जय नामक काव्य के पठन का विधान किया गया है, जिसमें स्वयं वेदव्यास जी ने लिखा है, नारायणम नमस्कृत्य नरम चैव नरोत्तमम देवीम सरस्वतीम चैव ततो जयम उदीरयेत। विद्वानों का कथन है कि जय काव्य ही महाभारत का मूल रूप है। स्वयं महाभारत में लिखा है कि यह जय नामक इतिहास है। जयम इतिहासम सो अयम, पांडवों के विजय वर्णन के कारण इस ग्रंथ का ऐसा नामकरण किया गया है। प्रोफेसर मैकडोनल्ड के मत में जय में 8800 श्लोक थे तथा उसमें कुल कुरु पांचालों के कलह का वर्णन था, परंतु महाभारत में स्पष्ट लिखा है कि यह संख्या कूट श्लोकों की है, अर्थात अष्टौ श्लोक सहस्राणि अष्टौ श्लोक शतानि च अहम वेद्मि शुको वेत्ति संजयो वेत्ति वानवा। दूसरा इसका सोपान है भारत। वेदव्यास ने इस ग्रंथ को अपने शिष्यों को पढ़ाया। उनमें से एक शिष्य वैशंपायन ने इसे राजा जन्मेजय को उनके द्वारा दिए गए सर्प सूत्र सत्र में सुनाया। जय की कथा करते समय जन्मेजय और वैशंपायन में अनेक विषयों पर प्रश्नोत्तर तथा वार्तालाप हुआ। ये सब कुछ जय में सम्मिलित कर दिया गया है। यही इसका दूसरा संस्करण था। अब इसका नाम भारत हो गया। लगभग ईसा से पूर्व 300 वर्ष पहले इसका ये संस्करण सामने आ चुका था। इसमें चौबीस हजार श्लोक थे, ठीक उतने ही जितने आदि काव्य रामायण में विद्यमान है, किंतु इस संस्करण में उपाख्यान नहीं थे। स्वयं महाभारत में इसका संकेत प्राप्त होता है। तीसरा इसका सोपान है महाभारत। ग्रंथ से पुनः ज्ञात होता है कि भारत की कथा को सोती ने जन्मेजय के सर्प सत्र में सुना। अब ये नैमिषारण्य में गया और वहाँ कथा, वहाँ इस कथा को इसने तपस्वियों को सुनाया। इस अवसर पर सभी तपस्वियों द्वारा अनेक प्रश्न किए गए। ये सब प्रश्न और उनके उत्तर भी ग्रंथ में सम्मिलित कर दिए गए। ये इसका तीसरा संस्करण था जो महाभारत के नाम से प्रसिद्धि पाने लगा। अब इसमें एक लाख श्लोक हो गए और महाभारत का अपर नाम सतसहस्री संहिता अर्थात एक लाख श्लोकों की पुस्तक हो गया, जिसके बारे में लिखा गया है, इदम सत्सहस्रम तु लोकानाम पुण्यकर्मणाम उपाख्याने स ज्ञेयम आद्यम भारतम उत्तमम। भारत में वर्तमान रूप से वृद्धि का एक कार्य उपाख्यानों के जोड़ने से ही निष्पन्न हुआ है। ये उपाख्यान विविध प्रकार के थे। कुछ तो प्राचीन ऋषि तथा कुछ राजाओं के जीवन से संबंध होने के कारण घटना प्रधान थे।
ऐतिहासिक होने से प्राचीन इतिहास की अमूल्य निधि थे अथवा तत्कालीन लोक कलाओं के ही साहित्यिक संस्करण थे। अध्यात्म, धर्म, नीति की विशद विवेचना ने इस महाभारत को भारतीय धर्म तथा संस्कृति का विशाल विश्वकोश बनाने में सहायता प्रदान की है। महाभारत का विश्वकोश के रूप में होना। मूल महाभारत के रचयिता व्यास मुनि थे। उनके पुत्र पौत्रों ने अथवा शिष्यों ने जो कुछ भी इस काव्य में कलेर में वृद्धि की, उसे व्यास के नाम से ही प्रचलित किया और अपनी रचना का श्रेय भी उन्हें ही प्रदान करके अपनी कृतज्ञता प्रकट की। जैसा कि ऊपर महाभारत के विकास के तीन क्रमिक स्वरूप के अंतर्गत स्पष्ट किया गया है कि महाभारत का परिवर्तन अनेक बार अनेक व्यक्तियों द्वारा हुआ। महाभारत के अंत साक्ष्यों के आधार पर भी यह अनुमान करना सहज है। यही कारण है कि इस कृति में भाषा, शैली और छंदों की दृष्टि से भिन्न भिन्न भागों में पर्याप्त अंतर पाया जाता है। इसमें तत्कालीन सभी शैलियों का प्रयोग उपलब्ध होता है। वैदिक भाषा में आर्ष प्रयोग से लेकर पौराणिक आख्यान पद्धति तक अथवा अलंकृत काव्य शैली के पद्य से लेकर गद्य के रूप में विविध विधाओं का इसमें प्रयोग हुआ है या दर्शन होते हैं। महाभारत की कथा कई सदियों तक सूतों की रचना पर फलती फूलती रही। इसमें मुख्य युद्ध का वर्णन संजय ने धृतराष्ट्र के सामने किया था। संजय भी सूत था और सोती भी सूत पुत्र ही था। ये सूत लोग स्वभावतः अपने स्वामी को प्रसन्न करने के लिए अपने मनोनुकूल ही, उसके मनोनुकूल ही रहते थे। संजय कौरवों के आश्रित था तो उसने जो युद्ध वर्णन किया, उसमें पांडव ही अन्याय तथा छल का आश्रय लेकर कौरवों का संहार करते हुए चित्रित किए गए हैं। भारत के प्राचीन साहित्य के निर्माण में ब्राह्मणों का भी बड़ा हाथ रहा है। अतः ज्यों ज्यों इन वीर गाथाओं का सर्वसाधारण में प्रचार बढ़ता गया वैसे वैसे ब्राह्मण भी उन्हें अपने अपने सांचे में डालने के लिए उत्सुक होते गए। उन्होंने इस मौलिक गाथा को अपने अपने धार्मिक, नैतिक, दार्शनिक सिद्धांतों का समावेश कर उसे एक धार्मिक ग्रंथ के रूप में परिवर्तित कर दिया। इस प्रकार देवी देवताओं के आख्यानों, ब्राह्मण वर्ग के उपदेशों तथा दार्शनिक चर्चाओं ने महाभारत की कलेवर वृद्धि की। समाज की श्रद्धा प्राप्त करने के उद्देश्य से ब्राह्मणों ने इसे ऋषि महर्षियों के इतिहास भी भर दिए, किंतु यह कार्य वेद पारंगत ब्राह्मण विद्वानों का नहीं था। यदि ऐसा होता तो महाभारत में भी यज्ञ याग आदि क्रियाकलाप की भरमार होती। महाभारत के प्रत्येक पर्व की पुष्पिका अध्याय के अंत का वह भाग जिसमें वर्णन किए हुए प्रसंग की समाप्ति सूचित की जाती है, इससे ज्ञात होता है कि इस काव्य के लिए संहिता अर्थात संग्रह ग्रंथ का प्रयोग किया गया है। यह कवि रूपी मालिका यत्न पूर्वक संवारा हुआ उद्यान नहीं है, जिसके लता पुष्प वृक्ष अपने सौंदर्य के लिए बाहरी सहायता की अपेक्षा रखते हैं। धर्मार्थ का विवेचन महाभारत का वैशिष्ट्य अभूतपूर्व है। महाभारत का महत्व बताते हुए कहा गया है कि धर्मे अर्थे चे कामे चे मोक्षे चे भारतर्षभ यद यास्ति तदन्यत्र यद न्यास्ति न तत्क्वचित। इसके बारे में अपन पूर्व में चर्चा कर चुके हैं। महर्षि वेदव्यास ने भारतीय अर्थनीति, राजनीति तथा अध्यात्म शास्त्र के सिद्धांतों का सारांश इतनी सुंदरता से इस ग्रंथ रत्न में प्रस्तुत किया है कि वह वास्तव में भारत के धर्म तथा तत्व ज्ञान का विश्वकोश है।
धर्म ही भारतीय संस्कृति का प्राण और इतिहास है और इसीलिए व्यास जी ने अधर्म से देश का ना दे, देश का नाश तथा धर्म से राष्ट्र के अभ्युत्थान की बात बड़े ही सुंदर आख्यानों के द्वारा हमें समझाने का प्रयास किया है। वेद व्यास जी कर्मवादी आचार्य हैं। कर्म ही मनुष्य का परिपक्व लक्षण है। कर्म से परामुख मानव मानव की पदवी से सदा वंचित रहता है। अश्वमेघ यज्ञ में आया है कि प्रकाश लक्षणा देवा मनुष्य कर्म लक्षणा। इसी कारण तो वह भव्य भारत भूमि कर्म भूमि है। फल भोगने का स्थान तो स्वर्ग है जो इस भूमि के छोड़ने के अनंतर प्राप्त होता है। मानवता का उन्नायक तत्व पुरुषार्थ ही है। वेदव्यास के शब्दों में यह सिद्धांत पाणिवाद के नाम से विख्यात है। संसार में जिनके पास हाथ है, अर्थात जो कर्म में दक्ष तथा उत्साही है, उनके सब अर्थ तथा प्रयोजन सिद्ध होते हैं। इस प्रकार जगत में पाणी लाभ से बढ़कर लाभ कोई दूसरा नहीं हो सकता। वेदव्यास की राष्ट्र भावना बड़ी ही उदात्त और विशुद्ध ओजस्विनी है। राजा राष्ट्र का केंद्र होता है। भारतीय राजा प्रजातंत्र युग के अधिनायकों के दुर्गुणों से सर्वथा मुक्त तथा स्वेच्छाचारी राजाओं के दोषों से विहीन होता है। वह तो प्रजा का सर्वभावेन हितचिंतक मंगल साधक होता है। हमारा भारतीय धर्म ही राजमूलक होता है। राजधर्म के बिगड़ने पर समाज तथा राष्ट्र का सर्वनाश हो जाता है। राजनीतिक नेता के लिए महाभारत एक विलक्षण आदर्श उपस्थित करता है, जो आज तक भी उतने ही सुंदर रूप में अनुकरणीय और ग्राह्य है। भारत एक कृषि प्रधान राष्ट्र है, अतः वेदव्यास का आग्रह है कि जो नेता स्वयं अपने हाथों कृषि नहीं करता, खेत नहीं जोता या बोता, उसे नेता बनकर राष्ट्र की समिति यानी सभा में जाने का अधिकार नहीं है। वेदव्यास की मानवों के प्रति मान्य शिक्षा यह है कि कथनी से करनी बड़ी है। महाभारत में किसी बौद्ध ऋषि के द्वारा कही गई प्राचीन गाथा छंद इसी तथ्य पर ज़ोर देती है। कोई भी प्राणी काल के चक्र से नहीं बच सकता है। पांडवों की विषम तथा समृद्ध दशाओं के आलोचक की दृष्टि से काल की महिमा अपरिमेय है। कहा गया है सर्वम जियम मृत्युपदम आर्जवम ब्रह्मण पदम एतावान ज्ञान विषय किम प्रलाप करिष्यति। महर्षि वेदव्यास आदि कवि वाल्मीकि के अनंतर SANSKRIT SAHITYA के सर्वश्रेष्ठ कवि हुए हैं। इनका विरचित महाभारत आर्ष काव्य के नाम से प्रसिद्ध है। बाद की सदियों में SANSKRIT SAHITYA की जो उत्पत्ति हुई तथा जिन काव्य नाटकों की रचना हुई, उनमें रामायण और महाभारत दो अन्य ग्रंथों का प्रभाव मुख्य रूप से दिखाई देता है। महाकवि कालिदास ने रघुवंशम में इन कवियों को और बड़े आदर के शब्दों के साथ संकेतित किया है। व्यास की प्रतिभा का परिचय यही घटना है कि युद्धों के वर्णन में कहीं भी पुनरुक्ति दिखाई नहीं देती है। धन्यवाद।